अब देख वह हैं चेक तक एद लाइफ और आज करेंगे हैं अंबोक्सिंग इस ऐसे फोन की जो कि काफी लोग हमारे से पूछ रहे थे कि ये फोन का आएगा और फाइमली इस है वी हाज देख वेड़ी नोट 5 विद आस प्रो भी है प्रो भी आने वाला है उसकी भी हम आपक अब देख वेड़ी नोट 5 विद आपको बता देख और काफी अच्छा फोन है काफी दमांड में है ये फोन और लाइक ये किन सी इस मेड इन इंडिया भारत में बना है फोन और स्पैसिफिकेशन भी इसकी हम जान लेंगे बहराल पहले देखते हैं कि क्या-क्या और इसमें दिया गया है दे यूगोँ हम कोशिश कर रहे हैं कि ये बेना किसी डामेज के खुल जाए ये बिल्कुल ब्रांड न्यू डवाइस जिन मारे पास पहुचा है और ये देखिए ब्रांड न्यू फोन है बहुत ही बढ़िया है बेरी फर्स्ट लुक और ये बेरी फोन इस बेरी इंप्रेसिव आप देख सकते हैं कि काफी खूबसूरत फोन है ये पहली लोक में ही आप देख रहे हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है ये जूड़ चुके हैं और नियाज अहिमत भी है पवन वर्मा हमार साथ जुड़े हैं ये अच्छा फोन है पवन और इसका नाम है ये दिया गया है कवर इसके साथ जो कि अब यूजिली सारे स्मार्टफों के साथ मिलने लग गया है और बॉक्स में क्या क्या है हम देख रहते हैं इस इस पैसिफिकेशन गाइट इस इस वारंटी काट और चार्जिंग केबल सिम एजेक्टर साथ ही दिया गया है चार्जर और दिया गया है केबल अब इसको साइब में रख देते हैं और फोन देखते हैं कि कैसा है यह देखिए दीपक पूछ रहे हैं नोट फाइप प्रो का अंबॉक्सिंग बिल्कुल करेंगे दीपक जो है MIUI 9 दिया गया है इसमें जो कि अभी आपने स्क्रीन ओन होते ही देखा तो यह शाओमी का नया फोन है जिसमें MIUI नया स्किन जो है अपडेट वर्जिन वो दी गई है इसके बाद आगे आपको बता देते हैं इसके बाकी फीचर भी 5.99 इंचे स्क्रीन है इसकी 18 इस्टो 9 एसपेक्ट रेशो है इसका और स्क्रीन कवर कोई चाते हैं हताने के लिए यह देखे इस्क्रीन कवर हमने था दिया है so this is how it looks minus the screen cover उसके बाद आपको बता दें कि जैसा कि screen बताया 18.9 aspect ratio है full screen display है इसका 2.5D front glass panel है Corning Gorilla Glass साथी आपको बता दें कि इसमें camera जो है तीछे आप देख सकते है दिया गया है और एक camera आगे दिया गया है और यहां पर fingerprint sensor साथ में दिया गया है camera की बात करें तो 12 megapixel का इसका rear camera है with dual LED flash जो की यह है आप देख सकते हैं camera lens है 12 megapixel का dual LED flash के साथ नीचे fingerprint sensor दिया गया है और front camera है 5 megapixel का और इसमें face recognition भी दिया गया है आपको बता दें fingerprint sensor के साथ साथ और इसमें call from snapdragon 625 दिया है which is a nocta 4 processor Redmi note 5 के unboxing आपको दिखा रहे हैं और आपको बता दें कि इसकी जो flash sale है वो भी हम आपको बताएंगे कि कब हो रही है आप कब खरीद सकते हैं इसको और flash sale यही है कि एकदम कुछ ही time के लिए जो sale होती है वो होती है उसके बाद आपको यह बहुत time बाद मिलेगा तो flash sale का मतलब ही यही होता है तो आपको यह भी हम बताएंगे कि इसकी fast sale कब हो सकती है price बहुत ही अच्छा price है जिस price में यह phone मिल रहा है and let me tell you that it's a budget phone and very good for its price आप देख सकते हैं fingerprint sensor on the lock screen और बाकि आप जो भी चाहते हैं configuration वो आप बाद में कर सकते हैं यह देखे setup complete हो गया है and जब तक apps load हो रही है आपको हम questions भी ले लेते हैं साथ साथ में रफी price जाना चाहते हैं रफी अभी आपको हम price बताएंगे कौन सा phone है नवनित यह है Xiaomi का Redmi Note 5 और साथ ही पूछ रहे है परशो की Note 5 Pro की अन्बोक्सिंग कब होगी बहुत जल्द होगी आजे जी कह रहे है nice yes it is actually a nice phone Mukesh हाल को कह रहे है hello सावत hello तक-tक के साथ जुनने के आपको बहुत धन्यवाद और आपको बता दें कि यह phone है जो इसकी flash sale होने वाली है 7 March को 7 March को 12 बज़े से flash sale होगी Flipkart और mi.com पर आप इसे खरीद सकते हैं और flash sale बहुत ही limited price के लिए time के लिए होती है इसलिए उसे flash sale कहा जाता है तो अगर आप यह phone खरीदना चाहते हैं तो 7 March को इसकी flash sale होगी आपको फटा फट सब से पहले जाना है Flipkart पे mi.com पे जैसे ही यह phone की flash sale खुलेगी आपको क्लिक करना है अपने details enter करने है price पे करना है और यह phone आपका हो जाएगा वेल यह देखिए this is how the phone looks like 12 megapixel का camera है with dual LED flash और 5 megapixel का front camera है with face recognition also 4G phone है यह dual SIM में दिया गया है आप चाहें तो हम dual SIM को एक बारी open करके भी देख लेते हैं ताकि और भी clarity आपको मिल जाए so let's just open the SIM slots यह देखिए these are the SIM slot SIM 1 and SIM 2 बाकि आपको बता दें कि इसकी जो memory है यह दो variants में launch हुआ है एक है 4 GB RAM with 64 GB internal storage और 3 GB RAM with 32 GB internal storage यानि 4 GB RAM के साथ 64 GB internal storage एक वेरियंट है और दूसरा वेरियंट है 3 GB RAM के साथ 32 GB की internal storage और वेल भराल प्राइस लोग पूछ रहे हैं इसका आपको बता दें कि जो 3 GB का जो वेरियंट है जिसका 32 GB internal storage है वो आपको मिल जाएगा 9,999 रुपे में तो एक तरह से कहें 10,000 रुपे में ये phone आपका हो सकता है 4 GB RAM और 64 GB internal storage वाला जो फोन है इसका जो दूसरा वेरियंट है वो मिलेगा आपको 11,999 रुपे में यानि 12,000 में आपको मिल जाएगा तो दोनों models के बीच में RAM का फरक है internal storage का फरक है और साथ ही साथ 2,000 रुपे का लगभग difference है तो आप जो भी model खरीदना चाहते हैं flash sale होगी उसकी आप वो select कर सकते हैं और खरीद सकते हैं शिवम है हमारे साथ विशिष्ट शिवम वो पूच रहे है 9,999 रुपे जी हां बिलकुल 3 GB RAM और 32 GB internal storage के साथ जिसकी कीमत है 9,000 रुपे प्राइस फर दिस फों आंडॉइड वर्जिन आपको बता देते हैं यही पर जाके देख लेते हैं Android वर्जिन इसमें बाकी शिस्टम्स भी हैं डूल अप्स जो चलती हैं वो हैं प्लस एडिशनल सेटिंग्स में आखे अपने हिसाब से कर सकते हैं तो लेट्स गो तो अंडॉइड वर्जिन इसमें Android लोगा दिया हुआ है आप देख सकते हैं इसमें अप्ड्रेड होगा की नहीं उसकी फिलहाल इंफरमेशन नहीं मिल पाई है बट यूशली शाओमी के फोन अप्ड्रेड होते हैं इन तरम्स अफ स्पेक्स अन इन तरम्स अफ सॉफ्ट्वेर सो हो सकता है कुछ ही समय में इसका Android का अप्ड्रेडड वर्जिन भी आपको मिल जाएं भेराल इसमें Android नुगा ही दिया गया है ओके और क्वेशन आ रहे हमाँ पास picture quality कैसी है हम आपको एक photograph खीच के अभी दिखा देते हैं और इससे पता चल जाएगा कि picture quality कैसी है तो यह देखे और ऑप्शन्स में आप देख सकते हैं क्या-क्या ऑप्शन्स दे रखे हैं इसमें साथ ही आप अगर कोई भी फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं low light photography के लिए it's a very good phone यानि अगर light कम है तो भी जो photography के लिए light manage हो सकती है बाखी आप देख सकते हैं किस तरह की picture आई है let's just see camera test यह देखे यह हमने filters के साथी थी this is like without it pretty decent and we can also take a selfie and see how it face 5 megapixel आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं काफी clear है बाकी options है you can edit it you can add whatever filters you want to जो की usual filters दिये जाते हैं किसी भी camera आप में so that's about the camera और बाकी आप देख सकते हैं connectivity के लिए GPS है 4G phone है यह dual sim है और साथी साथ आपको बता दें कि बाकी जो apps है usual apps वो भी दे गई है MI remote है MI drop है MI community है or MI video भी है and MIUI is 9 जो इसकी skin है वो यूज करी गई है 8.05 mm slim है यह इसकी जो slimness है वो 8.05 mm है 180 Grands का यह phone है which is not very light but not very heavy also आके भी यह Redmi Note 5 है तो आपको दिखाएंगे एक दो दिन में उसकी भी look so this is how it looks and साथी आपको बता दे बाटरी इसकी 4000 mAh की बाटरी है which is pretty good decent battery to give you a run for a day एक पूरा दिन आपको बिना चार्ज के निकल जाएगा अगर आप एक फुल चार्ज कर लेंगे तो प्रदीर गुड़ीवनिंग आपको स्वागत है टेक तक पर और आप लोगों से दरखास है कि आप टेक तक के सकते हैं और स्मार्ट गाजट गोगी तो वहां पर जरूर जाएं अबस्क्राइब करें सब्स्राइबर्स बढ़ाएं और हम गिववे भी जल्द अनाउंस करेंगे जब हमारा सब्सक्राइबर्स पहुँच जाएंगे लगभग पाचास हजार हम दो गिववे करेंगे आप वन गो तो यू आप देख सकते हैं इस 5.99 इंच स्क्रीन और फुल स्क्रीन डिस्प्ले है इसका 18-9 aspect ratio दी गई है और आप देख सकते हैं 3.5 mm jack दिया गया है microphone दिया गया है infrared दिया गया है नीचे dual speakers दिये गए है और आप देख सकते हैं कि charging port भी दिया गया है और यह type C नहीं है यह आपको बता दें और यह किधर मिलेगा दिल्वार पूच रहे हैं दिल्वार हुसेंग यह आपको मिलेगा mi.com पे और आपको flipcard पे भी मिलेगा इसकी flash sale शुरू होने वाली है साथ मार्च को रात बारा बजे से flash sale मतलब एकदम quick sale है जट से यह phone flash होएंगे website पे आपको फटाक से पचेस कर ला है पैसे देने हो फोन आपको यह आपको ध्यान में रखना है ज़रूर और प्राइस मीना पूच रहे हैं मीना प्राइस इसका है 9,999 रुपए 3GB RAM और 32GB internal storage के साथ 12,000 प्राइस है 4GB और 64GB की internal storage के साथ 625 Snapdragon processor दिया गया है 4,000 mAh इसकी battery है face recognition भी दिया गया है इसमें 4G phone है यह dual SIM और dual LED flash दी गई है पीछे 12 MP का यह फ्रंट इस फाइव मेंगर पिक्सल और हमने कुछ पिक्चर भी खीची है जो आपको एक बार फिर हम दिखा देते हैं इस फ्रम देर टामरा क्वालिटी क्वालिटी प्री डीसेंट और यह फ्रंट कामरा है सेलफी भी काफी अच्छी आई है एक चुछ प्रॉब्म ना आ इसमें 8.05 mm slim है एक सो असी ग्राम इसका वजन है और मार्च साथ को इसकी फ्लाश सेल होगी तो आप जरूर खरीदेगा और बाकी आप लोग कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो हमें बता सकते हैं आपको इसके बारे में जरूर बताएंगे बाकी फोन के बारे में आप दे यानि इसकी जो इंटरनल स्टोरेज है वो है 64GB की तो इस इस अबाव द फोन कनेक्टिविटी के लिहाज से यूजल कनेक्टिविटी है जो दी गई है और कुछ और आप लोग जानना चाहते हैं बैटरी हमने आपको बताया कि 4000 mAh की बैटरी है इसकी और बैटरी सेवर जैस से अप्स भी इसमें मौजूद है मैं अकाउंट है जो भी यूजली सब में होता है डूल अप्स भी पॉसिबल है इसमें आप लॉक भी दिया गया है तो अप्स भी जानना चाहते हैं आप इसे ब्लाक गोल्ड ब्लू और रोज गोल्ड कला में खरीच सकते हैं चार कलर्स में लांच हुआ है और 18-9 aspect ratio है फुल स्क्रीन डिस्प्ले है 2.5D front glass panel Corning Gorilla Glass 4000 mAh की बैटरी है 625 Qualcomm Snapdragon Octa Core Processor और MIUI 9 दिया गया है इसमें 5.99-inch screen है Android Nougat 7.1 पर यह चलता है सब्सक्राइब करें आप टेक तक को और टेक का पेक देखने के लिए फिलहाल FB पर आपका बहुत बहुत सभी का धन्यवाद